Welcome to my YouTube channel Ravi Roshan biology. इस वीडियो में हम Chronic Gastritis के बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम इसका Definition जान लेते हैं। Chronic Gastritis क्या होता है? इसका Definition है when inflammation of gastric mucosa remain for prolong time it is termed as chronic gastritis. जब जो है गैस्ट्रिक म्यूकोसा का जो इन्फ्लामेशन है वो लंबे समय तक रह जाता है तो वो क्या कहलाता है? Chronic Gastritis कहलाता है। जो शॉर्ट टर्म के लिए होता है वो क्या होता है? एक्यूट गैस्ट्राइटिस, जो हम पिछले वीडियो में डिस्कस किए थे, वो थोड़े समय के लिए एकाएक सडनली होता है, एकाएक। और जो लंबे समय तक रहता है गैस्ट्राइटिस म्यूकोसा मेम्ब्रेन में, तो वो क्या कहलाता है? Chronic Gastritis कहलाता है। अब इसका कारण क्या क्या हो सकता है, कॉज क्या होगा? तो इसका कॉज है जैसे use of contaminated food, contaminated food का यूज हो गया, पेप्टिक अल्सर डिजीज, कोई भी पेप्टिक अल्सर का डिजीज हो वो, एच पाइलोरी इन्फेक्शन मतलब हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन के कारण हो सकता है। एच पाइलोरी का मतलब हेलिकोबैक्टर, एच का फुल फॉर्म हेलिकोबैक्टर होता है, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन के कारण हो सकता है। या excessive use of tea and coffee, tea और कॉफ़ी का अधिक यूज करने, या अल्कोहलिज्म मतलब शराब, मदिरा, मद्यपान, ये सब का ज़्यादा उपयोग करने से भी ये हो सकता है। नेक्स्ट अब इसका हम Clinical Manifestations मतलब कि इसका, इसको, इसका क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स होगा, तो क्या क्या साइन सिम्टम्स कहेंगे? तो जैसे फर्स्ट है क्या, एब्डोमिनल टेंडरनेस, मतलब कि एब्डोमेन में जो है सो टेंडरनेस होगा, मतलब दर्द होगा। लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख की कमी होगी, भूख नहीं लगेगी उसे। नेक्स्ट नोजिया एंड वोमिटिंग, मतलब अतिसार और उल्टी होगा। Heart burn after intake of food, और भोजन लेने के बाद जो है सो हार्ट बर्न होगा, हृदय जो है उसमें जलन टाइप का महसूस होगा। Poor reabsorption of vitamin B twelve, और विटामिन बी ट्वेल्व का जो है सो एब्जॉर्प्शन सही से नहीं हो पाएगा। सो इट्स डिफिशियंसी में अकर, विटामिन बी ट्वेल्व का अच्छे से एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो क्या होगा, इसका डिफिशियंसी अकर कर सकता है। नेक्स्ट रेस्टलेस, रेस्टलेसनेस, बेचैनी होगा। हेमेटेमेसिस में अकर इन हेमरेजिक गैस्ट्राइटिस, अगर गैस्ट्राइटिस जो है वो हेमरेजिक है, मतलब हेमरेज हो हुआ है अगर म्यूकोस में, एब्डोमेन स्टोमक के म्यूकस में अगर मतलब हेमरेज हुआ है, तो अगर हेमरेजिक गैस्ट्राइटिस है उस कंडीशन में जो है सो उल्टी के साथ जो है सो ब्लड भी आ सकता है। हेमेटेमेसिस मतलब क्या होता है, उल्टी के साथ ब्लड आना। नेक्स्ट ट्रीटमेंट, इसके लिए हम क्या क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं, तो ट्रीटमेंट में है यूज क्लैरिथ्रोमाइसिन plus metronidazole plus omeprazole to treat H pylori infection. अगर एच पाइलोरी इन्फेक्शन है मतलब हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन है तो उसको ट्रीट करने के लिए कौन कौन सा ड्रग, तो clarithromycin plus metronidazole plus omeprazole, ये तीनों का कॉम्बिनेशन करके उसे ड्रग प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट है administer antacid such as magnesium hydroxide, और उसे एंटासिड भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं, एडमिनिस्टर कर सकते हैं, जैसे कौन सा, तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटा एसिड है, ये उसे देना है, एडमिनिस्टर करना है। Next administer H two receptor antagonist such as ranitidine, और उसे जो है सो H two recept H two receptor antagonist drug जैसे कि रेनिटीन रेनिटिडीन, वो भी क्या करना है, एडमिनिस्टर करना है। नेक्स्ट है administer anti coagulin cholinergic drug, anti cholinergic drug भी जो है उसे प्रोवाइड करना है। सप्ली सप्लीमेंट्री विटामिन बी ट्वेल्व देना है। विटामिन बी ट्वेल्व का कॉजेज में मतलब वो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन पर है कि मतलब विटामिन बी ट्वेल्व की कमी भी हो सकती है, तो उसे हम सप्लीमेंट्री जो है सो विटामिन बी ट्वेल्व प्रोवाइड करेंगे। और instruct the patient to avoid use of tea, coffee and alcohol, और पेशेंट को जो है सो हम मतलब मना करेंगे कि वो जो है टी, कॉफ़ी और अल्कोहल को क्या करे, मतलब उससे दूर रहे, उसका उपयोग ना करे ज़्यादा। और अवॉइड स्पाइसी फूड, और जितने भी मसालेदार भोजन है उसको भी क्या करे, वो अवॉइड करे, वो ज़्यादा यूज ना करे। Next give bland diet to the patient, और पेशेंट को जो है सो ब्लैंड डाइट देता है, मतलब क्या, सॉफ्ट डाइट देना है, सेमी सॉलिड डाइट उसे प्रोवाइड करना है। Encourage the patient to take small meal frequently, और पेशेंट को जो है सो इनकरेज करना है कि थोड़ी थोड़ी मात्रा में जो है सो भोजन थोड़े थोड़े देर पर करते रहना चाहिए, एक शॉर्ट इंटरवल पर, मतलब तीन से चार, प्रत्येक तीन से चार घंटे पर उसे कुछ न कुछ खाते रहना है, जिससे क्या होगा कि गैस्ट्राइटिस का कंडीशन जो है सो कम होगा। प्रोवाइड साइकोलॉजिकल सपोर्ट, और पेशेंट को जो है सो साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी प्रोवाइड करना है to the patient and his family member, और मतलब पेशेंट के साथ साथ उसके फैमिली मेम्बर को भी साइकोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। इसमें मतलब उसे कहेंगे कि ये कुछ नहीं है, ये तुरंत ठीक हो जाएगा, इससे कुछ नहीं, तो उसे हम साइकोलॉजी मनोवैज्ञ मतलब मानसिक रूप से भी उसे क्या करेंगे, हम समझाएंगे अच्छे से उसके फैमिली मेम्बर को और पेशेंट को। तो इस वीडियो में बस इतना ही, ये ख़त्म हो गया, ठीक है, थैंक यू.